प्रेश दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब आप्ड और नेवर मिस अनादर अपडेट NPCI यानि कि National Payment Corporation of India ने UBI की जरिये होने वाले payments में मिलने वाले cashback skin में एक बड़ा बदलाव किया है सबसे पहले आपको बता दें कि कुछ दिन पहले ही NPCI ने एक योजना जारी की थी जिसके अंतरगत मर्चेंट्स यानी वेपारियों को UBI के जरिये payments accept करने पर 1000 रुपिये तक की cashback दी जा रही थी वही customers यानि ग्राहकों को UBI के जरिये payments करने पर 500 रुपिये तक की cashback दी जा रही थी इन दोनों ही cashback schemes को NPCI ने बंद कर दिया है अब नई cashback योजना के तहट customers को UBI के जरिये payment करने पर सिर्फ 1500 रुपिये तक की cashback दी जाएगी परन्तु इसमें भी एक बड़ा सर्थ है या 1500 रुपिये का cashback सिर्फ भी में प्यूजर्स को ही दिया जाएगा पता दें की UBI की काम्याभी का एहम कारण उसका cashback और incentive ही है जून 2018 में UBI के जरिये transaction लगभग 24 करोड के आसपास हुई थी वहीं इसी साल UBI के जरिये transaction जून 2018 तक करीब 40,834 करोड रुपिये की हुई थी UBI transaction में इस बृद्धी का बड़ा कारण NPCI द्वारा शुरू की गई cashback इसकिम ही थी जिसके अंतरगत विक्किरेताओं को 1000 रुपिये तक का cashback और ग्रहकों को 500 रुपिये तक की cashback दी जा रही थी हाला कि private payment apps जैसे कि PTM, Google तेज और phone pay आज भी उप्योग करताओं के लिए favorites बने हुए हैं वही भी map की transaction rates अभी भी इनके मुकाबले काफी कम है जहाँ PTM में UPI transaction 38% वही Google तेज में 22% phone pay में 19% जबकि भी map में सबसे कम 7% की ही UPI transaction होती है भी map की इसी poor UPI transaction के कारण NPCI ने एक बड़ा कदम 1 July 2018 से उठाया है जिसके अंतरगत भी map users को ही सिर्फ UPI transaction पर cashback दिया जाएगा जिसका मतलब यह है कि आपको एक UPI ID उदाहरन के तोर पर at the rate UPI ID cashback पाने के लिए बनाना होगा जबकि पहले आप bank की UPI ID काफी उप्योग कर पा रहे थे उदाहरन के लिए add the rate XYZ bank ID अब इन banks की UPI ID UPI payments के लिए काम तो आएंगी परन्तु इनमें cashback की सुविधा नहीं होगी UPI transaction पर आपको cashback पाने के लिए भी map की UPI ID का ही उप्योग करना होगा TELEKOM NEWSKI REPORT